कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता, और आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका और अपना favourite channel KJB science easy learning. तो और आप सभी को पता है कि KJB science इंस्टीट्यूट के द्वारा चलाई जा रही है बच्चों एमसीक्यू सीरीज, और जिस सीरीज में सारे बच्चे बहुत फुली एनर्जेटिक होकर सारे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और कल के एमसीक्यू सीरीज के विनर थे हमारे अंबर सिंगल। सबसे पहले सारे आंसर्स दिए थे अंबर सिंगल, और अंबर सिंगल के लिए बहुत जोरदार क्लैपिंग करेंगे सारे बच्चे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का part six, acid base and salts. बच्चों सिक्स पार्ट एक चैप्टर में और फोर्टी क्वेश्चन पढ़े, two hundred forty question around एक चैप्टर में से अगर हम करें तो कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली बच्चों। तो चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है बच्चों, देखते हैं इधर। Passage type question, question one two six. आपको ये सामने जो दिया हुआ है बच्चों, ये क्रिस्टल्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्रिस्टल्स हैं बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट, और इन्हें कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। सबको आता होगा बच्चों, water of crystallization. Water of crystallization बच्चों एक पार्ट होता है किसका बताइए, सॉल्ट का। और सॉल्ट का ये फ्री वाटर नहीं होता, याद रखिए, this is not free water. इसी वजह से याद रखिए वाट, सॉल्ट कभी वेट नहीं होगा, पक्का। जैसे एग्जाम्पल है कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट या हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट, सबको फॉर्मूला आना चाहिए C U S O four dot five H two O, पक्का। जीवन, आपका जीवन कोरा कागज नहीं रहना चाहिए भैया, पूरे मार्क्स आने चाहिए उस कागज पर। इसी तरह आपको जिप्सम का फॉर्मूला पता हो बच्चों, C A S O four dot two H two O. तो चलिए शुरू करते हैं इस पैसेज के क्वेश्चंस को। और फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है how many molecules of water of crystallization are there in calcium sulphate. तो आपको बता दूं बच्चों, calcium sulphate C A S O four dot two H two O भी होता है और हाफ एच टू ओ भी होता है, बट क्योंकि इसमें हाफ ऑप्शन नहीं दिया इसलिए हम लगाएंगे C A S O four dot two H two O. Correct answer is two. सबको आ गया होगा, इसका नाम सब जानते होंगे, जिप्सम। सबको आ रहा है बच्चों, पक्का? ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं हम। ओमवीर, और ओमवीर भाई बताएंगे chemical formula for plaster of Paris. सबको पता होना चाहिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला होता है C A S O four dot Half H two O. Okay, actual में हाफ मॉलिक्यूल सर्वाइव नहीं करते, एग्जिस्ट नहीं करते। एक्चुअल में इसका जो एक्चुअल फॉर्मूला होता है वो होता है C dot two C S O four dot H two O. अब क्योंकि टू मॉलिक्यूल्स पे वन वाटर है तो वन मॉलिक्यूल्स पे हाफ वाटर है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से याद रखनी है। तो द करेक्ट चॉइस बच्चों इसका आया बी। सबको आया? बोलो बच्चों, सबको आ रहा है ना? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए next question, chemical formula of gypsum. अभी बताया था जिप्सम का फॉर्मूला होता है C S O four dot two H two O, पक्का द। अच्छा, फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताना है इसका केमिकल नेम। कौन कौन बच्चा बताएगा? सारे क्वेश्चंस पहले समझ सुना करिए और फिर लास्ट में आपको कमेंट देना होता है। और जो सबसे पहले टॉप थ्री कमेंट्स आएंगे वो कल के विनर होंगे, आज के विनर होंगे, कल अनाउंस होंगे। केमिकल नेम बताना है। क्लियर बच्चों, सबको आया? This is C S O four dot two H two O, the formula is gypsum, पक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आता है plaster of Paris is prepared by heating gypsum. तो बच्चों आपको बता दूं C A S O four dot two H two O heat करते हैं C A S O four dot half H two O, और कितने टेम्परेचर पे हीट करते हैं? Hundred degree Celsius, that is three hundred seventy three kelvin. सबको आ गया? तो द करेक्ट चॉइस इज, इसका करेक्ट चॉइस बच्चों आपका आया, बच्चों कितना आया? Three hundred seventy three, the choice is two. सबको आ गया बच्चों? पक्का? बहुत अच्छा क्वेश्चन। जिप्सम को हम 373 पे हीट करते हैं। Clear? Next question number fifth, true और false? Plaster of Paris is not used for making toys, material for decoration and smooth surface. No, this is wrong. ये सारे काम प्लास्टर ऑफ पेरिस के द्वारा होते हैं, इसलिए सेंटेंस इज फॉल्स। सबको आया फर्स्ट पैसेज? बोलो बच्चों, सारे बच्चे बोलो। सोनालिका पक्का आ रहा है बच्चों? माही पक्का? हरिका, वर्तिका, बोलो। ये हमारी सारी नौ दुर्गाएं और नौ दुर्गाओं में देवियों की पूजा है ना, तो क्लियर? चलिए आप सब देवियां हैं। तो this is question number six practice के लिए। और इस क्वेश्चन को जो बताएंगे, देखिए आपका जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं और जो प्रैक्टिस किया उनके सारे आंसर्स आपको देखने देने हैं, और जो सबसे पहले कमेंट तीन टॉप थ्री कमेंट्स में होंगे वो विनर होंगे। क्लियर? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट डाल दीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए next passage type question, question number seven to question number twelve. और ऐसे जो टीथ देख रहे हैं पक्का these are decayed teeth, decayed teeth हैं, टीथ खराब हो गए हैं।
और ऐसे कौन-कौन से बच्चे हैं आप में से बताएंगे जिनके आज तक कभी ना कभी कैविटी हुई है टीथ में। देखते हैं कौन-कौन से बच्चे हैं बचपन में हुई होंगी। और टूथ डिके स्टार्ट होते हैं बच्चों जब पीएच जो होता है वो 5.5 से कम हो जाता है। पक्का? ओके, क्लियर। और हमारा जो टूथ इनामल होता है वो हार्डेस्ट मटेरियल होता है बच्चों, कैल्शियम फॉस्फेट से मिलके बना होता है और calcium phosphate is the hardest substance in the body. पक्का? ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पैसेज के क्वेश्चंस को। और किस किस के टीथ हैं वो बिल्कुल पर्ल्स की तरह, पर्ल्स मतलब मोतियों की तरह शाइन करते हैं, वो बच्चे बताएंगे। तो दो तरीके के क्वेश्चंस आपको कमेंट में बताने हैं कि कौन-कौन से बच्चे जिनको आज तक टूथ कैविटी हुई है और कौन-कौन से बच्चों के टीथ बिल्कुल शाइन मारते हैं। क्लियर? चलिए, तो first question, pH of the mouth should be within. तो पीएच माउथ का कितना होना चाहिए बच्चों? 5.6 टू 6.2। मैंने बोला 5.5 से कम होगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। तो बच्चों the correct choice is 3। If pH is less than 5.5, okay, तो डिग्रेड होना स्टार्ट हो जाता है। क्लियर? पक्का? ओके। To, during tooth decay, basic substances are used to increase the pH of mouth. जब टूथ डिके होते हैं तो बेसिक सबस्टेंस इंक्रीज नहीं होते, नो। कौन से सबस्टेंस इंक्रीज होते हैं बच्चों? एसिडिक सबस्टेंसेस इंक्रीज होते हैं। ओके, तो दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स। सबको आ गया होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2। ओके, चलिए question number 3, bacteria present in the mouth produces dash by degradation of sugar and food particle. आप सबको बता दूं, अगर हम ब्रश डेली नहीं करते तो बच्चों हमारे माउथ में बैक्टीरिया डेवलप होने लगते हैं और बैक्टीरिया ACID क्रिएट करते हैं जो हमारे माउथ, आ, टीथ को क्या कर देते हैं, डीके कर देते हैं, डिग्रेड कर देते हैं। क्लियर? तो इसलिए आंसर आएगा एसिड्स। पक्का आ गया थर्ड का फर्स्ट? सबको आ रहा है? पक्का आ रहा है ना? बोलो बच्चों। दीपक कुशवाहा बताएंगे, नकुल गोला, हितेश, सबको आ रहा है पक्का? चलिए question number 4, prevention of tooth decay can be done by. सबको आता है कि जब भी आप खाना खाएं, खाना खाने के बाद अपने माउथ को बिल्कुल क्लीन कर लें, ब्रश करें। और कहते भी हैं रात को खाना खाने के बाद और सोने से पहले आपको पक्का आपके टीथ क्लीन कर लेने चाहिए। किससे बच्चों? किससे? टूथपेस्ट से। चलिए the correct choice is 2। पक्का? चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन। चलिए next question number 5, true और false? Tooth decay starts when the pH of mouth is higher than 5.5। No, again false. pH लेसर देन किससे? 5.5 तब डिके होते हैं और the correct choice is false. Okay, पक्का आ गया, सबको आ गया। अब आता है क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस, आपका question twelfth, which of the following salts has no water of crystallization. देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन कौन करेगा। पक्का स्वानी, जानवी, पक्का आ रहा है बच्चों। प्रज्ञा, बोलो बच्चों। आदित्य गुप्ता, लक्ष्य गुप्ता, बोला करिए, सबको आना चाहिए। प्रतीक नौवार, आप कल के विनर थे, प्रतीक नौवार के लिए तालियाँ बजा देंगे, टैग था इनका पॉइंट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी आती है passage type question, question number thirteen to eighteen. इसको बहुत इंपॉर्टेंट डालिए आप, और ये मुझे लगता है पेपर में आएगा। एक Krisha of class 10 took about 1 gram of NaCl in clean and dry test tube and had set up the apparatus as shown in the, uh, above figure. She added some concentrated sulfuric acid to the test tube. Okay, अब रिएक्शन में बता दूँ, NaCl और प्लस H2SO4 जरूर आ रही है पेपर में, क्या बन जाएगा Na2SO4 और प्लस HCl। सबको आ गया बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन। यहाँ पे कौन सी गैस निकली है? HCl, जो एसिडिक नेचर की होती है। कौन सा? एसिडिक। क्लियर। अब कह रहा है कि गैस इवॉल्व को उसने ड्राई और वेट दोनों के साथ, दोनों लिटमस पेपर लिए, ड्राई भी लिया और वेट भी लिया। अब देखते हैं क्या क्वेश्चन कह रहा है आगे। चलिए, तो question first is saying which gas is coming out of the delivery tube. अभी मैंने आपको रिएक्शन में बताया था कौन सी गैस पैदा हुई बच्चों, HCl गैस, जिसको, अ, एक्वस सॉल्यूशन में डाल के किसमें कन्वर्ट कर दिया जाता है, HCl ACID में। पक्का HCl ACID. ओके, कौन कौन बताएगा? एक पॉइंट यहाँ पे एक क्वेश्चन है, इसके दो यूजेस बताने हैं HCl ACID के। Clear, the correct choice is second. Second point, in which case does the litmus paper will change colour? किस केस में? तो मैंने बोला ACID एसिडिक बिहेवियर तभी शो करते हैं बच्चों, पक्का आ रहा है ना, पक्का आ रहा है, जब मॉइस्चर हो। मॉइस्चर मतलब वाटर हो, वेट हो, तो वेट लिटमस पेपर होना चाहिए। बोथ ए एंड बी नहीं होगा, नन ऑफ दीज नहीं होगा, ड्राई नहीं होगा, फर्स्ट होगा wet litmus, wet blue litmus paper. सबको आ गया? अच्छे क्वेश्चन है ये सारे। ओके, पक्का नियति पक्का आ रहा है बच्चों? ओके, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? नमन चौधरी आ रहा है, गीता माँ सबको आया ना? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर। Dry HCl does not contain any hydrogen ions in it, so it does not show acidic behavior. So HCl gas does not change the color of the dry blue litmus paper. बिल्कुल सही कह रहा है। हमें क्या चाहिए? मॉइस्ट होना चाहिए लिटमस पेपर या गैस को, मॉइस्ट ACID या मॉइस्ट लिटमस, एक चीज तो होनी चाहिए। क्लियर? तो दिस इज ट्रू। सबको आ गया? प्रखर सिनसिन बार खुल जा, सिन सिन वाला सिन सिन बार है पक्का। चलिए HCl shows acidic properties, सबको आता होगा ये तो। Acidic properties because H positive ions are produced when HCl dissolve in water. मैंने बताया था जब HCl गैस को अब वाटर में डिजॉल्व कर देते हैं तो HCl ACID बन जाता है। तो एसिडिक प्रॉपर्टी केवल तभी आएंगी जब वो वाटर में डिजॉल्व किया जाएगा। पक्का आ गया बच्चों? बोलो मिश्रा जी, आयुष्मान मिश्रा, वाह। अंशुमन यादव, अच्छे अच्छे बच्चे हैं। ईशांत बोल बेटा। Dry HCl gas is acidic in nature, yes और नो? ड्राई HCl गैस, मैंने बोला ड्राई बिहेव नहीं करती ACID की तरह, तो dry gas is not acidic, तो नो आएगा दूसरा पॉइंट। सबको आ गया बच्चों? पक्का आ गया? क्वेश्चन नंबर 18, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसके लिए आपको जिप्सम और पीओपी दोनों के फॉर्मूले आने चाहिए और दोनों मुझे फॉर्मूले बताएंगे, और इसके अलावा दो फॉर्म, एक फॉर्मूला और बताएंगे जो बता सकता है वो अपना काउंट करेगा। क्लियर? ब्लू विट्रियोल का फॉर्मूला क्या होता है? सबको आ गया बच्चों? पक्का आ रहा है? बोलो बच्चों, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पक्का? चलिए अब आता है पैसेज टाइप क्वेश्चन। चलिए, अगर आपने बायो पढ़ी है लाइफ प्रोसेस, तो आपको देखते ही पता चल गया होगा किसका डायग्राम है, ये स्टमक का डायग्राम है। और आपको पेन होता है एक्सेस HCl की वजह से, क्या हो जाती है? एसिडिटी हो जाती है। क्या हो जाती है? एसिडिटी। क्लियर? तो स्पाइसी फूड नहीं खाना चाहिए जब एसिडिटी हो जाती है। किस किस को स्पाइसी फूड ज़्यादा अच्छा लगता है नाम लिखेंगे, और किसको कम स्पाइसी फूड ज़्यादा अच्छा लगता है वो भी नाम लिखेंगे। देखते हैं कौन कौन से बच्चे हैं जिनको मोस्टली एसिडिटी होने के चांस हो सकते हैं। क्लियर? तो आइए question number first, what was the problem faced by Ram? Anaemia, anaemia no, Anxiety no, that is acidity. चलिए अब एक क्वेश्चन यहाँ पूछता हूँ आपकी नॉलेज का, एनीमिया किसकी कमी से होता है, किसकी डेफिशिएंसी से एनीमिया होता है? चेक करते हैं आपको नाइन्थ का आता है कि नहीं आता है। क्लियर? ट्रू और false? The antacid tablets contain base like NaCO3 और MgOH को whole twice which neutralize the effect of HCl release in the stomach. बिल्कुल करेक्ट है बच्चों, the correct answer is true. सबको आ गया कि नहीं आ गया? बोलो बच्चों, पक्का आ रहा है? पक्का ना? बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सबको अच्छा लग रहा है ना? बोला करिए। तन्नू दीदी बहुत अच्छी हैं आप, बस टॉपर बनने की ट्राई करिए। आप अगर ऐसे पढ़ रहे हैं ना बच्चों तो आपको कोई भी आपके आसपास दिखाई नहीं देगा, आप रेस में बहुत आगे दिखाई देंगे, सब बहुत पीछे होंगे। और कौन-कौन चाहता है वो रेस को सबसे पहले जीते? रेस वन टू थ्री कोई सी भी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आशीष शर्मा भैया के लिए। NaCO3 plus HCl, NaCl H2O CO2, is this the correct chemical reaction happening inside stomach when Ram take antacid? तो देखिए HCl बन रहा था, उसको रिमूव करने के लिए हमने क्या लिया, बेकिंग सोडा। तो बच्चों आपका बनेगा NaCl, CO2 और H2O। तो ये बिल्कुल करेक्ट है और ये बिल्कुल यस है। सबको समझ में आ गया, बेकिंग सोडा का फॉर्मूला सबको पता होगा। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे बताना है कि बेकिंग पाउडर में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, और मैं देखना चाहता हूँ कौन-कौन मुझे बताएगा। चलिए question number four, antacid reduces the excess dash in the stomach, और डैश क्या आएगा, HCl, और HCl क्या है, ACID. तो आंसर आएगा करेक्ट थर्ड। सबको आ गया कि नहीं आ गया बताइए? अर्पित आ गया बच्चा पक्का? अर्पिता के भैया हैं आप, बहुत बढ़िया पढ़िए, बहुत बढ़िया अच्छी तरीके से। चलिए question number fifth, are antacids use to cure acidity in stomach? बिल्कुल याद रखिए एंटासिड एल्केलाइन होते हैं नेचर में और इसलिए वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं किसको बच्चों, ACID को। सबको आ गया? यस रजवानी, तुषार बंसल, आपकी सिंगिंग का मैं बहुत कहता हूँ फैन हूँ, तो आपके पास मार्क्स का और फैन हो जाए सब। तो yes, this is the correct choice, पक्का? Okay, which of the following does not form an acidic salt? ये आपके होमवर्क के लिए आपको आना चाहिए, और ये जो कर लेगा इस क्वेश्चन को उसको दो पॉइंट ऐड कर लेना, प्लस टू। चलिए देखते हैं कौन कौन करता है, मतलब सारे क्वेश्चंस और प्लस दिस क्वेश्चन में इसमें एक और ऐड हो जाएगा, है ना? क्लियर? चलिए तो नेक्स्ट मूव करते हैं passage type question, question number twenty five to question thirty. और ये आपको देख रहा है नमक, और नमक आपको बताना है कि नमक किस किस को खाने में नमक ज़्यादा लेना अच्छा लगता है, कौन कौन कम नमक खाना पसंद करता है। ओके, सबको पता है सी वाटर में बहुत सारे सॉल्ट्स होते हैं और सोडियम क्लोराइड सेपरेट किया जाता है। क्लियर? पक्का? रॉक सॉल्ट भी कहते हैं, ये सबको आ रहा होगा। तो कैसे क्या क्वेश्चन हैं देखते हैं इसमें। First, dash is separated from sea water by evaporating sea water. सबको पता है शुगर थोड़ी निकलेगी, मिनरल्स नहीं आएंगे, none of these, no, that is common salt. सबको आ गया होगा, इजी। कॉमन सॉल्ट को हम टेबल सॉल्ट भी कहते हैं बच्चों, और ये सबको आता होगा क्योंकि ये डाइनिंग टेबल पर रखा जाता है। Question two, common salt is used in manufacturing of, याद रखिए common salt sodium chloride soap बनाने के काम आता है, बिल्कुल, बेकिंग सोडा बनाने के काम आता है, कास्टिक सोडा बनाने के काम आता है, तो मतलब all of these, fourth is the correct choice. अब आपको बस इतना बताना है, बेकिंग, यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि what is the formula of baking soda, what is the formula of caustic soda. बच्चे सबको आता होगा, मुझे पक्का पता है, नकुल गोला आपको आता है पक्का, निखिल पक्का आता है ना? यस। चलिए question number third, salt is responsible for regulation of dash in our body. Salt है बच्चों, वो किसको रेगुलेट रखने में हेल्प करता है बच्चों? तो सेल्स की वर्किंग में हेल्प करता है, ब्लड की वर्किंग में भी हेल्प करता है, बट ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर देंगे हम तो बच्चों सेल्स की रेगुलेशन में हेल्प करता है। ओके, डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे नर्व टिश्यू होती है ना, नर्व सेल्स में काम आता है, that is cells. Okay, true और false, sodium chloride was an important symbol in our struggle for freedom. Oh my God, ये तो आपको आता होगा। मुझे पता है कि गांधी जी ने एक मार्च किया था, है ना, आपको पता होगा एम के गांधी जी, उन्होंने एक मार्च किया था। उस मार्च का नाम तो आप बताएंगे, मुझे तो आता है, तो मतलब स्ट्रगल फॉर फ्रीडम था। ओके, और ये सेंटेंस सही है, देखते हैं कौन-कौन बताता है। क्लियर? पक्का। चलिए question number fifth, in the case of dehydration we have to rehydrate our body by taking fluid with essential salts. Yes, जब आपको लूज मोशंस वगैरह हो जाते हैं बेटा, गर्मी में होते हैं, तो आपको बहुत सारा पानी पीना चाहिए जिससे कि आपके सॉल्ट्स भी रिकवर होते रहें। तो this is the true sentence. सबको आ गया बच्चों पक्का? ओके, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है ना? तो दम से करिए। मैं चाहता हूं कि आज से दस साल बाद, पंद्रह के पच्चीस में जब आप हों तो आप एक अच्छी पोजीशन में अपनी लाइफ पर हो, पक्का। एक बहुत बड़ा आपका केबिन हो, ऑफिस हो, और बहुत सारे लोग आपके अंडर काम कर रहे हो। अच्छा लग रहा है ड्रीम? किस किस को अच्छा लग रहा है ड्रीम? तो हाथ उठाएंगे सर, मैं चाहता हूं ऐसा हो।
पक्का आपको बेस क्लियर करने पड़ेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करनी होगी। पक्का चाहते हैं ना, तो जल्दी से नाम लिखिए कि सर ये ऐसा मैं जरूर करूंगा। और क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस आ गया, और आप प्रैक्टिस करेंगे तभी तो आप ऐसा कर पाएंगे लाइफ में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी, और मैं चाहूँगा इसका आंसर आदित्य गुप्ता जी दें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओके क्लियर। चलिए क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस के बाद आपकी आती है passage type question, question thirty one to thirty five. Question number thirty one to thirty five सुनिए। Chlorine is produced during the electrolysis of aqueous sodium chloride, जिसे हम ब्राइन कहते हैं, आप सबको पता है। This chlorine gas is used for the manufacturing of bleaching powder, और bleaching powder is produced by the action of chlorine और ड्राई स्लैग लाइम। तो आइए कैसे करते हैं, क्या होता है, आपको बस यहाँ पे बताना है कि स्लैक लाइम का फॉर्मूला क्या होता है। चलिए देखते हैं कौन-कौन बताएगा। ओके बच्चों, तो अब आता है first question, chlorine is produced by which of the following process. तो क्लोरीन प्रोड्यूस होती है बच्चों इलेक्ट्रोलिसिस, और किस प्रोसेस से होती है? That is chlor alkali process. याद रखिए, डिटेल में हमने कल वाली वीडियो में इसके बारे में बताया था, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। N A C L, two H two O, two N A O H, H two और सी एल टू। अब आपको बताना है कि हाइड्रोजन यहाँ पर किस इलेक्ट्रोड पर पैदा होती है। आपके लिए एक और question clear. Question two, what is produce by action of chlorine. Chlorine के एक्शन से क्या पैदा होता है? बेकिंग सोडा नहीं होता, ब्लीचिंग पाउडर होता है। पक्का बच्चों, रिएक्शन भी लिख दे रहा हूँ। सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, C A O C L two और plus H two O, this is bleaching powder. सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बोलो बच्चों, पक्का आ रहा है ना? समीर खान बहुत पढ़ा करिए, बहुत मेहनती बच्चे हैं। आपको मुझे पता है आपका ड्रीम है आईएएस बनना, है ना? अगर है तो आप सोचो विनय सर आपको कैसे पता? सब पता है मुझे, बस आप पढ़िए दम से। ओके बच्चों, चलिए question number three, what is the formula of bleaching powder. सबको पता है ब्लीचिंग पाउडर का formula C A O C L two होता है। This is C A O C L two. इसका दूसरा नाम मैंने कल भी पूछा था, क्लोराइड ऑफ लाइम। सबको आ रहा है बच्चों पक्का? What is use to prepare bleaching powder. अभी मैंने रिएक्शंस कराई थी, और ब्लीचिंग पाउडर पैदा करने के लिए आपको क्या चाहिए होता है? Chlorine gas. किसकी रिएक्शन करा के? स्लैक्ड लाइम की रिएक्शन करा के। पक्का? ओके बच्चों, on the action of dry slaked lime with chlorine what is formed. तो देखिए reaction, slaked lime C H का whole twice, C L two क्या बन जाएगा? C A O C L two और प्लस एच टू ओ। तो दैट इज ब्लीचिंग पाउडर बन गया। The correct choice is two. अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है ना, आपको सारे क्वेश्चन खुलते हुए जाएंगे आपके ब्रेन में। ब्रेन मैपिंग कहते हैं इसे, पूरा ब्रेन खुलता जाता है बिल्कुल।
क्लियर? तो सबको आ रहा है बच्चों यहाँ तक? अगर अच्छा लग रहा है, अगर आपको acid base salt by heart याद हुआ है इन छह सीरीज से, सिक्स जो लगातार हमने सीरीज दी है, तो आप वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज बिल्कुल ना करें, कोई जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा है बच्चों? पक्का? चलिए next passage type question, question number thirty six to forty, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और टफ है। देखिए टफ का लेवल मैं धीरे धीरे आगे बढ़ा रहा हूँ। अब देखिए एक सेल है, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहते हैं इसे, है ना, डिटेल में आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे। और कॉमन सॉल्ट किस किस काम आता है? Sodium hydroxide, baking soda, washing soda, bleaching powder, बहुत सारी चीज़ें बनाने के काम आता है ना, कॉमन सॉल्ट्स। क्लियर? तो बच्चों क्लोर एल्कली प्रोसेस मैंने अभी बताया था, क्योंकि क्लोरीन भी और एल्कली भी है, इसलिए उसे क्लोर एल्कली कहते हैं। तो आइए question number first, N A C L is use for painting के हो, नमकीन पेंटिंग कौन होती है? नमकीन नमक किसमें काम आता है? कुकिंग में। पक्का पक्का। अच्छा कुकिंग की बात आ गई तो कौन कौन से बच्चे हैं यहाँ पे जिनको कुकिंग में, कुकिंग में जिनने लेटेस्ट इस वीक में मैगी खाई है खुद बना के, वो बच्चे नाम लिखेंगे लेटेस्ट इस वीक में। क्लियर? चलिए ओके, पक्का और ठीक। Chlor alkali named because of, chlor alkali क्यों कहते हैं बच्चों? इधर देखिए two N A C L, two H two O gives two N A O H, H two और सी एल टू। देखिए बच्चों यहाँ पे क्लोरीन भी बनना है और एल्कली भी बनना है, क्लोरीन और एल्कली दोनों बनना है, इसलिए एल्कली मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसलिए इसे क्लोर एल्कली प्रोसेस कहते हैं। पक्का आ गया बच्चों? पक्का। क्वेश्चन एक और बनता है यहाँ पे कि कौन-कौन बताएगा कि जो एल्कली बनता है वो कहाँ बनता है इलेक्ट्रोलिटिक सेल में। क्लियर? चलिए question number third, solution of sodium chloride is called as solution. NaCl का एक्वस सॉल्यूशन सबको पता है क्या कहलाता है? ब्राइन, नॉट बाइन। ये बाइन तो बहुत खतरनाक चीज़ है भाई, है ना, बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए आपको भी और आपके पेरेंट्स को भी। क्लियर? पक्का? चलिए, when electricity is passed through brine what does it form? तो अभी मैंने बताया था ब्राइन में जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं तो क्या बन जाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, दैट इज सेकंड. इसी का दूसरा नाम होता है कास्टिक सोडा। सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है बच्चों बताइए? सबको आ रहा है, बोलिए। आर्यन पंडित जी, वेदांश पाराशर, विवेक, बोलो बच्चों, पक्का आ रहा है ना?
पक्का आ रहा है। वैभव, बोल वैभव भाई, वैभव भाई बहुत अच्छे बच्चे हैं आप। आप जिस स्कूल में पढ़ते हो बेस्ट है, ढंग से पढ़ाई करें, टॉपर बने। ओके, पक्का? व्याख्या अच्छी व्याख्या कर पा रहा हूं मैं, बहुत अच्छी बात है। चलिए, is baking soda use for cooking purpose? Yes, baking soda भी कुकिंग पर्पज में काम आता है। और जैसे आपने इडली खाते हैं, है ना, छोले भटूरे खाते हैं, उसमें काम में आता है। Yes, this is the correct choice. सबको आ गया? पक्का आ गया बच्चों? बोलिए। तो आपके आज फोर्टी क्वेश्चंस हुए, सबको समझ में आया होगा, सबने देखा होगा। अब आप देखिए यहाँ पे जो मैं बताने जा रहा हूँ, अंबर बहुत मेहनती है, बहुत मेहनत कर रहा है। और भी बच्चे हैं, फिर वापस से नाम ले रहा हूँ, आदित्य गुप्ता, वर्तिका, यश रजवानी, तुषार, सारे बच्चे, मतलब जो बच्चे हैं ना सब एक से एक टॉपर हैं, सारे बच्चे अच्छा कर सकते हैं। तो हर दिन नमन चौधरी बहुत अच्छा कर रहे हैं, बस पढ़िए दम से डेली और पूरा। समीर चौधरी, बहुत चौधरी हैं आप, समीर चौधरी, और मार्क्स में भी चौधराहट दिखानी चाहिए सबको, ठीक। सनी खान, समझ में आया? तो बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज का एक क्वेश्चन आपको बताना है फिर वापस से कि आज फिर मैंने एक स्टूडेंट का नाम दो बार लिया। कौन कौन से वो, सॉरी, कौन सा बच्चा था जिसका नाम दो बार लिया है? ओके, इस स्लाइड से पहले याद रखना, इस स्लाइड से पहले, इस स्लाइड से पहले, क्लियर? तो चलिए बच्चों नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं आगे, और सबको समझ में आ गया होगा। बोलो बाबा अम्मा की जय।